अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं आपका टीचर जी atta ur rehman, हम कर रहे हैं मैथ का पेपर और मैथ है हमारे पास 233, ठीक है, इलेक्ट्रिकल्स और फूड इंस्ट्रूमेंट्स, कंप्यूटर साइंस, इसके अंदर ये हमारा जो है math 233 यूज़ होता है। और हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं, पेपर ए है DAE first Annual 2022, और हम क्या कर रहे हैं, इसका पार्ट बी कर रहे हैं। पार्ट बी क्या है, इसका हमने जो ऑब्जेक्टिव पार्ट है उसको पार्ट ए कहते हैं, जिसमें एमसीक्यूज होते हैं, और जिसका सब्जेक्टिव पार्ट जो है उसको पार्ट बी बोलते हैं, जिसके अंदर शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं। हमने स्टार्ट किए हुए हैं इसके जी शॉर्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन 3 मैंने फर्स्ट वीडियो में करवा दिए थे, आज हम इसकी क्वेश्चन 4 जो करेंगे, तो आओ देखते हैं क्या करना है इसको। हाँ जी, क्या है, you evaluate the limits, limit evaluate करनी है टेन जो दिया हुआ है इसने P Q and over Q, करते हैं सॉल्व। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी, क्या है जी, limit Q goes to zero, तीन नाम है जी, goes to, approaches to, tends to, जो आपको अच्छा लगे आप पढ़ सकते हैं, तो मैं तो गोज पढ़ता हूँ। ये लें जी, करते हैं इसको। ये लिमिट इसके अंदर अप्लाई करेंगे हमारे पास, तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखें पुट करें, यहाँ पे जीरो, ये क्यू गोज टू जीरो है, तो यहाँ जब जीरो हम फिल करेंगे क्यू की जगह पे, तो ये क्या आ जाएगा, टेन जीरो जीरो, नीचे भी जीरो आ जाएगा। फिल करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी, ये आ जाएगा हमारे पास एज जीरो ओवर जीरो, जो कि हमारे पास क्या है, अनडिफाइंड है, हम इसको डायरेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। समझाइए मैंने कैसे ये बताया आपको, ये यहाँ फिल किया, यानी कि इस तरह ये टेन पी यहाँ पे ज़ीरो आया, यहाँ भी ज़ीरो आ गया, ये पी से मल्टीप्लाई हो गया, क्या आ जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो टेन जीरो इक्वल टू क्या होता है, ज़ीरो, ये आ जाएगा ज़ीरो ओवर ज़ीरो, इस तरह बन जाएगा, ये वाला ज़ीरो ओवर ज़ीरो हो जाएगा। तो हमने तो ज़ीरो ओवर ज़ीरो जो अनडिफाइंड, हमें से क्या करना है, तो इसलिए ये कर, आप करके देख लें इसके अंदर जिस तरह मैंने करवाया है। <clears throat> हाँ भी, इसके लिए कोई ना कोई टेक्निक यूज़ करेंगे, ज़ाहिर बात है ट्रिग्नोमेट्री का कोई ना कोई ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला लगेगा ना। तो देखें क्या करता हूँ इसके अंदर, मैं limit Q goes to zero मैंने किया यहाँ पे जी टेन कर दिया, फार्मूला लगा दिया मैंने टेन को, sine P Q over cos P Q, नीचे वाला ये क्यू ऐसे ही है। देयरफॉर फार्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री का ये वाला कि टेन थीटा इक्वल टू होता है ये वाला जी sine theta cos theta, trigonometric formula लगा दिया। जो थर्ड नंबर फ्रैक्शन होता है वो सेकंड वाले से मल्टीप्लाई हो जाता है, यहाँ पे आ जाएगा ये वाला जी साइन पी क्यू, इधर आ गया जी क्यू कोज पी क्यू, सही है।
हम क्या करेंगे इसको जी, ये limit theta goes to zero, sine मिल गया हमें इसके अंदर जी, तो क्या होता है हम करेंगे साइन मिल जाए तो साइन हमें कहता है कि यहाँ आप सैंडविच थ्योरम बना सकते हैं, ठीक है जी। सैंडविच थ्योरम, हम सैंडविच खाते तो हैं लेकिन मैथ के अंदर इसको हम अप्लाई करते हैं। कैसे अप्लाई करते हैं, ये एक थ्योरम होता है, therefore limits theta goes to zero sine theta over theta. क्या इसको मानी कि इसका पूरा एक प्रूव है इसका, लेकिन जो हमने क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं जब उसके अंदर क्वेश्चन में हम इसको प्रूव नहीं करते, क्वेश्चन में देखते हैं इसको अप्लाई करने की टेक्निक क्या है, ठीक है ना। हमने यहाँ पे टेक्निक देखनी है, क्या है टेक्निक इसकी, ये है कि जो ऊपर साइन का एंगल होगा, ये साइन का जो एंगल है, इसी एंगल के ऊपर पूरा फंक्शन का नीचे डिवाइड होता होगा। ये देखें थीटा है तो नीचे भी क्या आ रहा है, थीटे पे डिवाइड हो रहा है, और लिमिट हमारे पास क्या होनी चाहिए, इसकी लिमिट इसकी गोज टू जीरो होनी चाहिए। अगर ये दो कंडीशन पूरी हो जाए, मैंने कौन सी कंडीशन बताई है, जो साइन का एंगल हो, साइन का एंगल थीटा आ जाए, एक्स आ जाए, टी आ जाए, पी आ जाए, क्यू आ जाए, जो भी एंगल यहाँ पे है उसी एंगल पे नीचे क्या होता हो, डिवाइड होता हो, और लिमिट क्या इसकी हो, लिमिट जीरो हो, तो इसके अंदर लिमिट अप्लाई नहीं करेंगे, यहाँ हम थीटा की जगह पे जीरो अप्लाई नहीं करेंगे। इसका डायरेक्ट जो है थ्योरम का जो प्रूफ है वो कहता है कि इक्वल टू किसके है, ये वन के है। इसका आंसर क्या आता है, वन आता है। समझ के बात को, सैंडविच थ्योरम क्या मैंने बताया है कि जो भी साइन का यहाँ एंगल होगा उसी एंगल पे पूरा ये ये साइन पूरा डिवाइड होता होगा, और लिमिट हमारे पास क्या होगी इसके अंदर, जो थीटा इसकी लिमिट है वो क्या होगी इसके अंदर जीरो होगी, यानी जो एंगल है वो गोज टू क्या होगा, जीरो होगा, तो इक्वल टू किसके आना है, ये वन के आना है आना है, इसके अंदर लिमिट अप्लाई नहीं करनी आपने, ठीक है। अभी अब देखें आज करते हैं थ्योरम को अप्लाई करके देखते हैं। यहाँ पे साइन का एंगल यहाँ हुआ है पी क्यू, बात आती है कि जो ऊपर हो वही नीचे हो, नीचे हमारे पास क्या बैठा हुआ है, क्यू है, यहाँ पे कुछ ना हो तो क्या होता है, वन होता है। मैंने इस हिस्से को अलग किया है, वन ओवर क्यू को अलग किया है, इनको मल्टीप्लाई करेंगे फिर ऊपर वाली चीज बन जाएगी। इस तरह मैंने इधर इस तरह क्यों किया हुआ है, दूर दूर क्यों लिखा हुआ है इनको, ताकि सैंडविच थ्योरम जो है ना वो वाज़ेह नजर आ जाए हमें कि यहाँ सैंडविच थ्योरम बना हुआ है। ये हमारे पास क्या है, पी क्यू, नीचे है इसके क्यू। अगर हम क्या करें इसको multiplying dividing by P, P से मल्टीप्लाई भी कर दिया मैंने, इसको डिवाइड भी कर दिया, क्यू गोज टू जीरो है, यहाँ पे आएगा साइन पी क्यू, नीचे भी इसके आ जाएगा जी पी क्यू, इधर आ जाएगा हमारे पास यहाँ पी, नीचे इसके आ जाएगा जी कोज पी क्यू, ठीक है, ये इसका आ गया। देखो अब देखें क्या किया, इधर है मल्टीप्लाई, ये है डिवाइड, पी पी से कैंसिल, वही चीज़ फिर आ जाएगी, लेकिन हमें चाहिए इस तरह ही कि जो साइन का ऊपर एंगल हो उसी एंगल पे डिवाइड हो। हम देखेंगे एस, अगर क्यू गोज टू जीरो है तो पी क्यू गोज टू भी क्या होगा, जीरो ही होगा। भाई वो कैसे होगा, देखें क्यू गोज टू जीरो है, मैंने यहाँ जीरो पुट करूँ इस जगह क्यू की जगह पे क्यू मल्टीप्लाई पी का क्या आएगा, यानी कि इसकी वैल्यू ए, ये देखें ये जीरो पुट हुआ तो मल्टीप्लाई किया क्या आएगा, जीरो ही आएगा ना इसके। इसका मतलब हुआ कि ये सारा इक्वल टू किसके होता है, जीरो के होता है।
तो ये सारे का सारा बाय सैंडविच थ्योरम क्या बन गया, ये वाला, ये आ गया है जी हमारे पास वन। इधर ये p, यहाँ हमने पुट कर दिया जगह पे ज़ीरो, ये आ गया कोज ज़ीरो। ये p ऊपर वन से मल्टीप्लाई हुआ, p तो ऐसे आ गया। कोज ज़ीरो ट्रिग्नोमेट्रिक में निकाल सकते हैं हम, कैलकुलेटर से निकाल सकते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक जो टेबल है उससे निकाल सकते हैं। तो कोज ज़ीरो इक्वल टू किसके होता है, वन के होता है, तो इक्वल टू किसके आ गया, p के। ये इसका क्या है जी आंसर। ठीक है, अगर बात समझ नहीं आई तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मुझसे पूछ सकते हैं कि सर इस बात की समझ नहीं आई। कैलकुलेटर पे बता देता हूँ मैं कैसे मैंने निकाला। ये देखें इस तरह होता है, इन बच्चों को याद नहीं वैल्यू होती। कोज, ये कोज आ गया और मैंने क्या लिखा है इसके बाद ज़ीरो इक्वल टू किया है तो किसका आंसर आ गया इसका वन। ये मैंने काम किया है, देखें। ठीक है, जब भी आपने कैलकुलेटर यूज़ करते वक्त यानी कि ट्रिग्नोमेट्रिक का इसको यूज़ करना हो तो ये बात नहीं रखनी है कि इसके ऊपर डिग्री होना चाहिए। छोटा सा ऊपर डी लिखा होता है यहाँ पे इसके कैलकुलेटर पे, अगर आप देखें छोटा सा डी होगा। अगर वो डी की जगह यहाँ पे आर यहाँ पे जी लिखा हो तो आर होता है रेडियन, जी होता है ग्रेडियन। तो आपका कैलकुलेटर की वैल्यू रेडियन और ग्रेडियन में कोस जीरो की वैल्यू कुछ और होती है। तो जब भी कैलकुलेटर यूज़ करना है इस बात को देख लेना है कि आपका कैलकुलेटर किस में हो, ऊपर डी लिखा हो, डी फॉर डिग्री, डिग्री में होना चाहिए, तो आपका आंसर फिर वन इसका आएगा। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं जी आगे। इसके बाद क्या कह रहा है हमारे पास, आया कहता है डिफ्रेंशिएट करना। अच्छा, चैप्टर वन के शॉर्ट क्वेश्चन खत्म हो गए, फर्स्ट फोर दिए हुए थे इसके अंदर उसने। हमारे पास क्या आ गया है, ये चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो गया, उसके हैं डेरिवेटिव के। डिफ्रेंशिएट करना हमने इस क्वेश्चन को with respect to x, x variable के लिहाज से। विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ये नहीं कि एक्स की इज्जत करते हुए, रिस्पेक्ट का मतलब यहाँ पे ये नहीं है, यहाँ पे रिस्पेक्ट का मतलब है के लिहाज से। हम सॉल्व करते हैं यहाँ पे इसको जी। Let y equal to one over five, x is power five over two, one over three, x is power three over two. करते हैं differentiation with respect to x both side, dy over dx, d over dx, one over x, x है five over two is three over two, ये आ गया इसका जी। ठीक है जी, इसका ये जो मैंने लिखी है differential with respect to x both side, इसका मतलब होता है कि दोनों तरफ d over d x apply कर दिया जाए। इसके साथ ही मैंने d over d x लगा दिया, इसके साथ भी d over d x लगा दिया। बाज़ स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि यहाँ पे उसको लेट y करते ही नहीं, डायरेक्ट यहाँ पे बाद में d y over d x लिख सकते हैं और आगे ये लिखा होता है। जब ऊपर आपने y लिखा ही नहीं तो यहाँ से y कहाँ से आ गया, सही ना। इसलिए जब आपने ऊपर y लिखना है तो वही यहाँ नीचे आना होता है, सही है। तो हाँ, कुछ स्टूडेंट इस तरह किया है, गलती करते हैं फिर नंबर नहीं मिलते उन्हें। हाँ, यहाँ पे क्या आएगा, देखो अलग अलग अप्लाई करेंगे, सामने डिफरेंट रूल, हम इसे मल्टीप्लाई करते हैं, इसके पास आएंगे। यहाँ देखो ये कांस्टेंट और वेरिएबल इकट्ठा है, तो जब कांस्टेंट वेरिएबल इकट्ठा आ जाए तो कांस्टेंट को एज it बाहर निकाल लेते हैं और डेरिवेटिव ले लेते हैं वेरिएबल का। ये वेरिएबल है, मैंने बताया हुआ आपको, मैंने इसकी वीडियो बना के आपको रूल्स की दी हुई है, वो लाजमन वॉच करें। उसके अंदर मैंने बताया है कि कांस्टेंट वेरिएबल इकट्ठा आ जाए तो constant as it derivative of variable, वही मैं यहाँ काम कर रहा हूँ। इधर भी ऐसे आ गया, इसके साथ आए तो ये कांस्टेंट As it derivative of variable. आपने देखा होगा मैं लिखता क्या हूं, d over d x, पढ़ता क्या हूं, डेरिवेटिव। ये वन ओवर फाइव तो ऐसे आ गया। यहां देखें क्या होता है, ये हमारे पास क्या है फाइव ओवर टू, इसका आएगा जी पावर शुरू में, यानी कि पावर स्टार्ट में आ जाएगी, और पावर में क्या करेंगे, एक माइनस कर देंगे। वो डेरिवेटिव किसका ले लेंगे, जो चीज़ पावर के नीचे है उसे क्या कहते हैं, उसको बेस कहते हैं जी। पावर शुरू में, पावर में एक कम डेरिवेटिव बेस, ये हमने क्या किया, इसका डेरिवेटिव ले लिया। ये हमारे पास वन ओवर थ्री तो ऐसे ही आ गया। यहां देखें पावर आ गई इसके ऊपर भी, पावर शुरू में, पावर में एक कम डेरिवेटिव बेस, इसका आ गया। पावर रूल लगाते वक्त आपने इस बात का एनालिसिस लाजमन करना है कि ये पावर जो है वो कांस्टेंट होनी चाहिए। बाद में पावर वेरिएबल होती है, जैसे लिखा हो हमारे पास जी ई की पावर एक्स है, टू की पावर एक्स है, यहाँ पावर रूल अप्लाई नहीं होता, यहाँ पे एक्सपोनेंशियल रूल अप्लाई होता है। तो ये बात माइंड में रखनी है कि पावर जो है वो कांस्टेंट होनी चाहिए। कांस्टेंट वैल्यू कौन कौन सी होती है, मैंने ये भी बताया हुआ है आपको कि X Y Z U V W T theta phi, ये आमतौर पर वेरिएबल चलते हैं हमारे जो है जनरली, और जो बाकी सब कुछ कांस्टेंट होता है, जितनी काउंटिंग है सारी कांस्टेंट है, और जो हमारी अल्फाबेटिक जो है ए बी सी सारी, उसमें से ये चंद value X Y Z T W वगैरह निकाल के बाकी सारा कुछ हमारे पास कांस्टेंट में आता है। ये आ जाएगा इसको जी, देखें ये इसे कैंसिल, ये आ गया वन ओवर टू, इसका लिया हमने LCM, two one the two, two में फाइव माइनस करें कितना होता है, ये होता है three over two, d x over d x by rule क्या होता है, वन होता है। लिखें मल्टीप्लाई वन से करें फर्क नहीं पड़ता। ये थ्री थ्री से cancel, one over two, LCM लिया, टू वन द टू, टू में थ्री माइनस किया, one over two, d x over d x क्या होता है, वन होता है। लें जी ये हमारा इसका आंसर आ गया, इसके आगे करने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। ये था आ गया डायरेक्ट। इसका मैं बता दूं जिनको एलसीएम लेना नहीं आता अभी वो शहजादे भी आ जाएं, ये देखें ऐसे लेंगे हम इसका एलसीएम, जो नीचे दिया होगा यहाँ लिख देंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई भी कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई भी कर दो। जब मैं इसको इससे यहाँ मल्टीप्लाई करूंगा टू टू से कैंसिल होएगा, बाकी का रह जाएगा फाइव। जब मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूंगा टू वन का कितना आ जाएगा टू, फाइव में से टू माइनस करें कितना आ जाएगा थ्री ओवर टू। लो जी इसका ये इस तरह आया, इसका निकालना हो ये भी आपने इस तरह निकालना है, इसमें मैंने ये बताया कैसे। ये लें जी टू नीचे इसका एलसीएम है इसका, यहाँ क्या आएगा जी हमारे पास थ्री, और इधर क्या आ जाएगा टू, थ्री में टू माइनस करें ये आएगा वन ओवर टू, ठीक है भाई। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे क्या कहता है, find d y over d x, यानी कि अगेन डेरिवेटिव फाइंड करना है, रूल ही अप्लाई होने हैं। सॉल्व करता हूं इसको मैं। हाँ जी क्या लिखा हुआ है, y equal to x x plus one is, ये हमें y पहले से उसने लेट y करके दिया हुआ है, हमने यहाँ पे लेट y नहीं करना। बाज़ स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि ऊपर y लिखा नीचे फिर लेट y किया, यहाँ इस तरह लेट इधर का कैसे y लिखा हुआ है भाई, जब पहले हमें y मिल गया लेट देखो ना यहाँ पे तो कुछ इक्वल नहीं था, हम लेट y करके एक फंक्शन बना के सॉल्व कर दिया उसको। यहाँ तो पहले ही उसने फंक्शन का नाम दिया हुआ है y, तो हमें क्या जरूरत है इसको लेट करने की, इसको लेट नहीं करना, इसको करना है डेरिवेटिव, डिफरेंशिएशन With respect to x both side. हाँ जी, d y over d x, d over d x, इस लाइन का मतलब क्या होता है, दोनों तरफ d over d x apply कर दें, जो अप्लाई कर रहे हैं जी हम, एक्स एक्स प्लस वन। हाँ भाई, ये जो स्क्वायर रूट होता है ये होता है वन ओवर टू के। स्क्वायर रूट क्या चीज़ है, वन ओवर टू होता है इसकी पावर। दो फंक्शन बन गए, इसे फर्स्ट कहते हैं, इसको हम सेकंड कहते हैं। इसको रूल क्या कहते हैं, प्रोडक्ट रूल बोलते हैं, मल्टीप्लाई वाला रूल, ज़रब वाला रूल। क्या आ जाएगा जी, first is as it, second is derivative. लें जी सेकंड डेरिवेटिव हो गया, plus second is as it, first is derivative. देखें जो डी के साथ फर्स्ट फैक्ट पड़ता है वो मल्टीप्लाई का पड़ता है, इसलिए मल्टीप्लाई हम इस पर रूल अप्लाई करना है, इसको पावर ना लगा के बैठ जाना। जब अकेला इस तरह दिया हो ना, ये वाला सिंपल, ये एक्स ना होता तो फिर पावर लगाना था हमने। हाँ जी, क्या किया मैंने जी, उर्दू पढ़ लें, पहला वैसे ही दूसरे का डेरिवेटिव, दूसरा वैसे ही पहले का डेरिवेटिव। वैसे का मतलब है कि उसके ऊपर डेरिवेटिव का रूल अप्लाई नहीं करना, जिस तरह लिखा हुआ है वैसे ही लिखे रहना है, उस पर डेरिवेटिव का रूल अप्लाई नहीं होना। अब ये हमारे पास एक्स तो ऐसे ही आ गया, यहाँ आएगा इसके लिए रूल क्या इसके ऊपर दी हुई है, पावर दी है, तो पावर को शुरू में यानी कि पावर पहले, फिर पावर में क्या कर देना है, एक माइनस कर देना है, ऊपर ही पावर के अंदर यहाँ पे माइनस हो गया। फिर क्या करना है, डेरिवेटिव ले लेना इसकी बेस का, ये इसकी है बेस, जो चीज़ पावर के नीचे होती है उसे क्या कहते हैं, बेस कहते हैं। पावर शुरू में इस, इसी पोजीशन में यहाँ पे पावर के अंदर एक कम, फिर इस बेस का अलग से आगे डेरिवेटिव, और ये आ गया x प्लस वन, इसका मतलब है one over two. D x over d x क्या होता है, वन होता है, काट के वन नहीं होता भाई, रूल वन होता है ये। तो इधर आ जाएगा जी x over two x plus one, इसका एलसीएम लिया हमने जी टू वन द टू, टू में से वन माइनस करें क्या आएगा, माइनस वन ओवर टू। लग लग अप्लाई किया इसके अंदर, इसके साथ लग अप्लाई कर दिया, ये आ गया x प्लस वन, इसका मतलब स्क्वायर रूट होता है, वही लिख लिया मैंने, ये two over two into x plus one, नीचे आके पावर इसकी क्या हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, ये वन आ जाएगा और ये ज़ीरो, ये x plus one, one over two का मतलब था स्क्वायर रूट, तो यहाँ पे ये तो x था, ये x है, तो यहाँ आ जाएगा x, इसको वन में से जीरो माइनस करें क्या आएगा, वन आएगा, तो वन को मल्टीप्लाई करें कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसके अंदर, ये देखें वन को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ आ गया two x plus one is square root, यहाँ x plus one is square root, इसका ले लेते हैं हम जी L C M, least common multiple लेंगे इसका जी, ये नीचे एलसीएम आ गया, वही तरीका यहाँ मैंने भी बताया, इस सारे को जब इससे यहाँ मल्टीप्लाई गए, इसके साथ ये जा रहा है, हम कहें ठीक है जाओ भाई, ऊपर क्या रह जाएगा, एक्स आ जाएगा। फिर जब इस सारे को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, देखें इस तरह होगा, ये आएगा टू एक्स प्लस वन और multiply by x plus one, ठीक है ना। ये वाला एक्स ये आ गया, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया। मैंने क्या किया था, इसको इससे मल्टीप्लाई भी यहाँ किया था, तो इसके साथ ये कैंसिल हो गया, ऊपर से एक्स वन दा एक्स बच गया। जब मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो ये तो ये है, ये सारा टू एक्स प्लस वन आगे लिख दिया मैंने ऐसे के ऐसे ही, तो क्या बनेगा एक्स प्लस टू, ये एक्स प्लस वन इसका स्क्वायर बनेगा, ऊपर इसके, यहाँ नीचे इसके क्या आ जाएगा two x plus one is square root, ये स्क्वायर इससे कैंसिल हो जाएगा, इधर आएगा एक्स प्लस, इस टू को अंदर मल्टीप्लाई करें ये आएगा टू एक्स, इस टू को वन से मल्टीप्लाई करें कितना आ जाएगा ये टू, क्योंकि स्क्वायर के साथ स्क्वायर ऊपर से खत्म हो गया हुआ है, यहाँ आ जाएगा two x plus one is square root. Last step हमारा क्या है जी इसके अंदर, ये और ये कितना आ गया three x plus two over two x plus one is square root, ये आ गया हमारे पास d y over d x, इसका आंसर। जी हाँ जी, इस तरह इसको रूल अप्लाई करने हैं। मैंने इसके तकरीबन आपको कोई जो स्टेप्स है वो कुछ शॉर्ट नहीं किया था, ये शॉर्ट क्वेश्चन, लेकिन आप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये किया है, आप इसके बाद डायरेक्ट इसके अंदर ये स्टेप कर सकते हैं, दोनों स्टेप छोड़ सकते थे हम, इसके बाद आप ये स्टेप कर सकते थे, उसके बाद यहाँ से ये वाला स्टेप आपका हो सकता है, इसके बाद डायरेक्ट हम ये स्टेप कर सकते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन है, आपका नंबर नहीं कटते, लेकिन समझाना मेरा मकसद था आपको, इसलिए मैंने एक एक स्टेप इसका समझाया है। और आपने इस तरह ही अगर आपने अंडरस्टैंडिंग इसकी कर गए तो इंशाअल्लाह ताला ये पावर रूल का क्वेश्चन आ जाए, प्रोडक्ट का क्वेश्चन आ गया, तो आपके लिए काम ही कोई नहीं, आप कर जाएंगे इसके अंदर। ठीक है, मैथ करते वक्त परेशान नहीं होना, घबराना नहीं आप लोगों ने भी, हाँ हाँ ये कैसे आ गया, जस्ट एक गेम, गेम की तरह चलते हैं, ये किया उसके बाद ये निकला, फिर ये निकला, ऐसा चलते जाते हैं। ठीक है, हमें कोई प्रॉब्लम्स है तो आपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे आपने राब्ता करना उसके अंदर, और इसके अलावा मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, लाइक करना है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।